तो लॉ ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन पढ़ने के बाद अब हम मॉडर्न केमिस्ट्री में जिस लॉ का या जिस साइंटिस्ट का बहुत ज़्यादा योगदान है वहाँ से स्टार्ट करते हैं, मतलब जॉन डाल्टन का और डाल्टन के atomic theory से, ठीक है। तो ये डाल्टन का atomic theory, डाल्टन ने केमिकल कॉम्बिनेशन को, जो लॉज था हमारा केमिकल कॉम्बिनेशन का, law of conservation of mass, law of constant proportion का, ये सब जो लॉ था, इसको आधार रखते हुए अपना कुछ थ्योरी, अपना कुछ एजम्पशन या पोस्टुलेट्स, पोस्टुलेट्स कह सकते हैं, पोस्टुलेट्स दिया। तो उसी के आधार पे ये कुछ पोस्टुलेट्स जॉन डाल्टन ने दिया था। इनका पूरा नाम था जॉन डाल्टन। जॉन डाल्टन ये इंग्लैंड से थे और 1808 में, 1808 में इन्होंने ये पोस्टुलेट्स दिया, जिसको हम Dalton's atomic theory कहते हैं, जो कि यहाँ, यहीं से मॉडर्न केमिस्ट्री का नींव स्टार्ट होता है, मॉडर्न केमिस्ट्री का यहीं से स्टार्टिंग होता है। तो इन्होंने कुछ एजम्पशन दिया, कुछ पोस्टुलेट्स दिया, दिया अपने समझ के हिसाब से, जिसमें कि कुछ इंपॉर्टेंट पोस्टुलेट्स यहाँ लिखा हुआ है, जैसे all the matter is made up of very small particles called atom. हम लोग पहले भी जान रहे थे, ऋषि कनद के बारे में जब बता रहे थे तभी बताए कि इस दुनिया में जो भी मैटर है वो कुछ छोटे-छोटे पार्टिकल से मिलके बना है, जिसको हम atoms कहते हैं, ठीक है। तो यही उन्होंने अपने पहले पोस्टुलेट्स में कहा, ठीक है। दूसरा पोस्टुलेट्स में वो बताते हैं कि एटम को डिवाइड नहीं किया जा सकता, ठीक है, एटम को बांटा नहीं जा सकता, मतलब एटम सबसे छोटा हिस्सा है, सबसे छोटा चीज़ है किसी भी मैटर का, एटम सबसे छोटा हिस्सा है, उसको बांटा नहीं जा सकता। दूसरा पोस्टुलेट्स ये हुआ। तीसरा पोस्टुलेट्स में इन्होंने कहा एटम को ना बनाया जा सकता है ना मिटाया जा सकता है, it can neither be created nor be destroyed. तीसरा पोस्टुलेट्स ये हुआ। इनका कहना था कि एटम जो है किसी एक पर्टिकुलर, पर्टिकुलर मैटर के लिए, किसी एक पर्टिकुलर मैटर के लिए या पर्टिकुलर थिंग के लिए या पर्टिकुलर एलिमेंट के लिए जो मैटर होगा, जो हमारा एटम है वो आइडेंटिकल होगा। मतलब आइडेंटिकल का मतलब यहाँ पे होता है जिसका शेप, साइज, मास, ये सब कुछ एक जैसा हो, थोड़ा भी बदलाव ना हो, उसको हम आइडेंटिकल कहते हैं। तो मतलब इनका कहना था अगर एक सिंगल एलिमेंट का बात कर रहे हैं तो उसके अंदर जो भी, जो भी एटम होगा, एक हो, दो हो, तीस हज़ार हो, पचास हज़ार हो, तीन करोड़ हो, कुछ भी हो, किसी भी अमाउंट में हो, वो आइडेंटिकल होगा, सभी का सभी एक आकार में, एक साइज में, एक मास में प्रेजेंट होगा। ये इनका चौथा पोस्टुलेट है। पांचवा पोस्टुलेट में ये कहते हैं कि अलग-अलग एलिमेंट्स के लिए, जैसे सेम एलिमेंट के लिए आइडेंटिकल है, वैसे अलग एलिमेंट के लिए अलग-अलग प्रॉपर्टीज़ का एटम पाया जाएगा, अलग-अलग एलिमेंट के लिए अलग-अलग प्रॉपर्टीज़ का एटम पाया जाएगा, जो कि अलग शेप, अलग साइज, अलग मास का होगा, ठीक है। ये आइडेंटिकल नहीं होगा, ठीक है।
उसके बाद इन्होंने कहा कि जो कंपाउंड है, ठीक है, जो कंपाउंड हम बनाते हैं, कंपाउंड मतलब दो या दो से अधिक एलिमेंट्स जो आपस में मिलते हैं उसको कंपाउंड कहते हैं। तो जो कंपाउंड है, कंपाउंड के अंदर जो नंबर और काइंड मतलब प्रकार, जो नंबर और प्रकार है एटम का वो हमेशा फिक्स होगा, ठीक है। जैसे हम पानी का बात करते हैं एच टू ओ, तो पानी के अंदर जो हमारा हाइड्रोजन है इसका एटम दो और ऑक्सीजन का एक एटम, ये फिक्स है, ठीक है, ये फिक्स है, ये कंपाउंड है, ठीक है, ये फिक्स कंपाउंड है। इसी के आधार पर इन्होंने अपना छठा पोस्टुलेट दिया। और ये, ये तो हम पहले भी पढ़ चुके हैं, ये law, law of constant proportion में है ना, लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन में एंटोन लेवोसियर ने बताया था ये। तो जैसा कि बता रहे हैं कि ये पूरा का पूरा एजम्पशन, ये पूरा का पूरा पोस्टुलेट इनका law of conservation of mass, law of constant proportion, law of multiple proportion, इन सभी चीज़ों पे आधारित है। इसी को हम कहते हैं जॉन Dalton's atomic theory, ठीक है। इसके बाद इनके थ्योरी में कुछ गलती, कुछ कमियां पाया गया, जिसको हम कहते हैं कि drawbacks, drawbacks of Dalton's atomic theory. अब ड्रॉबैक्स को हम देख लेते हैं क्या क्या ड्रॉबैक है। सो Dalton's atomic theory में कुछ ड्रॉबैक था, ड्रॉबैक मतलब कुछ कमी रह गया। आगे चल के जब रदरफोर्ड का मॉलिकुलर या एटॉमिक स्ट्रक्चर हम पढ़ेंगे तो पता चलेगा रदरफोर्ड एक्सपेरिमेंट के थ्रू हमको पता चलता है कि atoms के अंदर भी कुछ होता है, मतलब उसको भी फर्दर डिवाइड किया जा सकता है, है ना। तो उस आधार पे इस पे कुछ ड्रॉबैक्स पता चला, इसके थ्योरी पे, इनके थ्योरी पे कुछ ड्रॉबैक्स पता चला। वो ड्रॉबैक्स कुछ ऐसे है कि सबसे पहले इन्होंने जो मेजर ड्रॉबैक्स है वो हम लिखे हुए हैं। इन्होंने कहा कि एटम जो है उसको डिवाइड नहीं किया जा सकता, एटम जो है वो सबसे छोटा हिस्सा है, उसको फर्दर डिवाइड नहीं किया जा सकता। लेकिन कुछ स्पेशल सर्कमस्टांसेस में atoms को हम तीन फर्दर हिस्सों में डिवाइड कर सकते हैं। एटम को छोटे-छोटे तीन फर्दर में हम डिवाइड कर सकते हैं। क्या-क्या होता है? इलेक्ट्रॉन, मतलब इलेक्ट्रॉन के ऊपर निगेटिव चार्ज होता है, निगेटिव चार्ज पार्टिकल्स होता है इलेक्ट्रॉन। प्रोटॉन जो पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल्स होता है, और न्यूट्रॉन इसके पास कोई चार्ज नहीं होता है, no charge, having no charge, इसके पास कोई चार्ज नहीं होता, ये बिना चार्ज वाला पार्टिकल होता है। तो कोई स्पेशल सर्कमस्टांस के अंदर हम atoms को फर्दर तीन हिस्सों में डिवाइड कर सकते हैं, that is known as electron, proton and neutron. उसके बाद सेकंड जो आ, इनका कहना था कि सभी atoms का जो मास होगा, मतलब एक एट, एक एलिमेंट है उसके अंदर चाहे जितना भी एटम हो, एक हो, दो हो, एक लाख हो, दो करोड़ हो, कुछ भी हो, उस एलिमेंट के अंदर जो भी एटम है उसका जो मास है वो आइडेंटिकल होगा, मतलब एक समान होगा, कोई भी बदलाव नहीं होगा। लेकिन, लेकिन आगे देखा गया कि एटम का सेम एलिमेंट एटम का मास जो है वो कुछ अंतर का पाया जा सकता है, है ना, स्लाइटली डिफरेंस, कुछ उसके मास में अंतर पाया जा सकता है। तो ये दूसरा बात भी उनका कमी निकला, है ना। उसके बाद तीसरा थर्ड पॉइंट है इनका कहना था कि atom of different element have different mass. अलग अलग एटम जो कि अलग अलग एलिमेंट है उसमें जो atoms है उसका मास अलग अलग होगा, क्योंकि इनका कहना था कि एक एक एलिमेंट के अंदर जो एक एटम है वो आइडेंटिकल है, इसका मास वन है तो अगला दूसरा जो एलिमेंट होगा उसका दो तीन चार कुछ हो सकता है, लेकिन इसके समान नहीं हो सकता। लेकिन ऐसा देखा गया कि दूसरे एटम होने के बावजूद, दूसरे एलिमेंट का एटम होने के बावजूद भी उसका जो मास है वो कहीं ना कहीं सेम हो जाता है, किसी कहीं ना कहीं सेम पाया जाता है। तो इस तरीके से ये तीन मेजर जो ड्रॉबैक्स है ये याद रखना है। Daltons के थ्योरी में ये तीन मेजर ड्रॉबैक्स देखने को मिला, ठीक है। छह इंपॉर्टेंस जो उनका पोस्टुलेट्स था, जो थ्योरी था, है ना, जो एजम्पशंस था, वो थ्योरी छह एजम्पशंस याद रखना है और ये तीन ड्रॉबैक्स याद रखना है। यहीं से हम मॉडर्न केमिस्ट्री का स्टार्ट करते हैं, एटम और मॉलिक्यूल को डिटेल में समझने का यहीं से स्टार्ट होता है, है ना। इसके बाद फिर हम आगे चलते हैं और एटम को कल के क्लास में एटम को देखेंगे, एटम को डिटेल में स्टडी करेंगे, एटम क्या होता है, मॉलिक्यूल क्या होता है, ठीक है। तब तक के लिए इसको याद कर लेना है अच्छे से।